हम इतने टाइम से टीडब्ल्यूएस neckband वगैरह review करते हैं, आप सबको पता होगा। और अभी रिसेंट में टीडब्ल्यूएस लॉन्चेस दबा के हुए हैं, सब ब्रांड ने फुल टीडब्ल्यूएस से टीडब्ल्यूएस कर दिए। लेकिन मुझे कमेंट सेक्शन से पता लगता है कि यार neckband वाली ऑडियंस भी तो है, कुछ लोग होते हैं जिनको टीडब्ल्यूएस भाई नहीं सूट करते, कान से गिरने का डर है, खो जाए या कोई दिक्कत है, तो neckband इन मामलों में बढ़िया ऑप्शन है। तो उसी को देखते हुए बोल्ट ऑडियो ने लॉन्च किया है अपना कर्व anc neckband और भाई प्राउडली मेड इन इंडिया। और ये पंद्रह सौ रुपए का gaming neckband है विद anc. तो डब्बा खोलते हैं और देखते हैं और क्या क्या बढ़िया फीचर्स है इसके साथ। यहाँ पे इस टाइप का बॉक्स मिल जाता है हमारे को, और यहाँ लिखा है don't accept if seal is broken. और यहाँ पे अंदर से हमारा मेनली neckband निकल जाता है, एक्स्ट्रा ईयर टिप्स निकल जाती है, और ईयर टिप्स में स्मॉल, मीडियम, लार्ज साइज के ईयर टिप्स मिल जाएंगी। और ये डिफरेंट टाइप के ईयर टिप्स भी हैं जो कान में अटकाने के काम आती है। Type A to type C cable निकल जाएगी। और यहाँ पे कागजी कार्रवाई मिल जाएगी इस पैकेट के अंदर, एक तो यूजर मैनुअल और एक हमारा वारंटी कार्ड। और यहाँ पे निकल जाता है हमारा neckband. ओहो भाई क्वालिटी तो बढ़िया है। यहाँ पे बोल्ट ऑडियो की ब्रांडिंग हो रखी है, और ये जो ऊपर से ना रबर से कवर्ड है और फुली फ्लेक्सिबल वाला है, तो जितना मर्जी मोड़ वोड़ लो, कोई ऐसी दिक्कत नहीं होने वाली। और ये जो आगे का प्लास्टिक यूज कर रखा है ये भी अच्छी खासी क्वालिटी का यूज किया हुआ है। और यहाँ पे हमारे को रबर वायर मिल जाती है, और वायर की क्वालिटी भाई अच्छी है। और ये जो आगे की earphones है ये हमारे को मेटल की मिल जाती है, और यहाँ पे सामने मैग्नेट मिलती है, तो ऐसे आप चिपका भी सकते हो। यहाँ पे हमारे को फिजिकल बटन मिल जाएंगे, पावर ऑन ऑफ का बटन, वॉल्यूम अप डाउन का बटन, और इधर मिल जाता है type C port for charging. और यहाँ पे anc के लिए डेडिकेटेड बटन दे रखा है साइड में। और इस neckband की फिटिंग बढ़िया है, यहाँ पे स्नग फिट हमारे को मिलता है। तो अगर आप आउटडोर जॉगिंग वगैरह करते हो या वर्कआउट वगैरह अगर आप करोगे उसके अंदर कान से निकलने की ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। बाकी एक्स्ट्रा कान में अटकाने वाले ईयर टिप्स भी हैं, तो अगर आपके कान से ज्यादा निकलते हैं तो आप ये लगा सकते हो, इनसे तो बिल्कुल भी नहीं निकलते। एंड ये neckband Bluetooth वर्जन 5.3 के साथ आता है, connectivity में कोई दिक्कत नहीं है, ऑन होते ही आपके लास्ट पेयर डिवाइस से इंस्टेंटली कनेक्ट हो जाता है। और साथ ही में डुअल पेयरिंग को भी सपोर्ट करता है, एक साथ दो डिवाइस पे आप कनेक्ट कर सकते हो, एक पे कनेक्ट कर दो, उसके बाद उसका Bluetooth ऑफ करके दूसरे पे कनेक्ट करके दोनों का Bluetooth ऑन करो, दोनों से कनेक्ट हो जाएगा। और तो और IPX5 rated है, आप neckband पहन के जिम वगैरह जाओगे और स्वेटिंग होती है, गर्दन पे बहुत ज्यादा स्वेटिंग होती है, तो उसमें ये खराब नहीं होगा। अब इसका हाईलाइटिंग फीचर्स जो है anc, इसके अंदर दो डेडिकेटेड माइक्रोफोन्स दे रखे हैं anc के लिए, और इसके अंदर 30dB तक का anc मिल जाएगा, जो कि मैं कहूंगा डिसेंट है, मतलब ऐसा बहुत तगड़ा anc नहीं कह सकते, ऑब्वियसली पंद्रह सौ रुपए का है। प्राइस के हिसाब से इसका anc मेरे को ठीक लगा। और इसके अंदर वही तीन मोड्स मिल जाते हैं, एक active noise cancellation mode होता है जिसके अंदर बाहर की आवाजें आनी बंद हो जाती है, एकदम बिल्कुल शांति वाला माहौल हो जाता है। दूसरा transparency mode है जिससे बाहर की आवाजें हमारे को अंदर सुनाई देती है। एंड तीसरा normal mode है जिसमें इसका anc बंद हो जाता है, और anc बंद पे आपको बैटरी बैकअप ऑब्वियसली ज्यादा मिलेगा। और बैटरी बैकअप की बात चल रही है, 40 घंटे का टोटल बैटरी बैकअप आपको देगा। एंड ये फास्ट चार्जिंग भी सपोर्ट करता है, 10 मिनट चार्ज करो 15 आवर्स का Playtime आपको मिल जाएगा। तो ऑन the go आपको गेम खेलनी हो, गाने सुनने हो, 10 मिनट। इसके अंदर 12 mm के बूम एक्स ड्राइवर्स दे रखे हैं। ये बूम एक्स क्या है, मतलब बूम बूम करेगा कानों में या नहीं, वो मैं सुन के बताता हूं रियल टाइम।
मेरी रे सास के पांच पुत्र।
ये जो ड्राइवर है ना बूम, तो बूम वाला हिसाब किताब है, इसके अंदर बेस अच्छा खासा है भाई, एकदम बूम बम साउंड आती है कान में, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। और जो ट्रेबल है ना वो बहुत ही बूस्टेड है, इंस्ट्रूमेंट्स वगैरह हो गए, जो भी हाई पिच साउंड होगी ना वो आपको बहुत ही लाउड सुनाई देती है, लेकिन मिड्स भी अच्छे हैं उसके साथ साथ, तो जो वोकल्स वगैरह होता है ना उसको ओवरकम नहीं करते। बट ओवरऑल मैं कहूंगा काफी लाउड साउंड है, हंड्रेड परसेंट वॉल्यूम पे नहीं सुन पाओगे, आपको सेवेंटी टू एट्टी परसेंट में सुनना पड़ेगा। एंड ओवरऑल साउंड की क्वालिटी है तो बूम एक्स। और ये आते हैं गेम मोड के साथ, सिक्सटी मिली सेकंड low latency आपको मिल जाएगी यहाँ पे, लेटेंसी ओके ओके है, अगर कैजुअल gaming आप करते हो तो उसके लिए ठीक रहेगा। मैंने इसके ऊपर कॉल ऑफ ड्यूटी वगैरह खेल के देखा था, 60 मिली सेकंड लेटेंसी में थोड़ा बहुत तो लगता ही है, बट हाँ gaming एक्सपीरियंस सही रहता है। अगर आप कैजुअल gaming करते हो, अगर आप स्टोरी टाइप के गेम खेलने तो उसके अंदर सही रहेगा। और अगर मूवीज वगैरह देखोगे उसके अंदर लेटेंसी की ऐसी कोई दिक्कत नहीं है, डायलॉग्स वगैरह लिपसिंग वगैरह बिल्कुल प्रॉपर दिखाई देता है। वैसे मैंने एक लेटेंसी टेस्ट किया है, एक बार उस पर भी नजर मार लो।
और ये इनका माइक टेस्ट है, ऐसी कुछ माइक की क्वालिटी सामने वाले को सुनाई देगी अगर इंडोर में बात करते हैं। और इसका माइक anc के साथ आता है, एनवायरमेंटल नॉइज कैंसिलेशन। जैसे कि हम आउटडोर में रिकॉर्ड कर रहे हैं तो आसपास हवा चल रही है तो उसकी एज सच कोई आवाज आपको नहीं आ रही होगी, नहीं आ रही, ऐसी इसकी माइक की क्वालिटी है।
तो भाई ये था इसका पूरा review बोल्ट ऑडियो की तरफ से कर्व anc neckband का, और ये इन्होंने 1499 पे लॉन्च किया है। 1499 के हिसाब से मेरे को साउंड क्वालिटी में ऐसा कोई दिक्कत नहीं लगी, बस ट्रेबल बूस्टेड है तो 100% पे आपको सुनने में थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। बाकी ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी अच्छी है, यहाँ पे anc मिल जाता है, 30 dB का डिसेंट सा anc है। और gaming के लिए मैं कहूंगा कैजुअल gaming के लिए ठीक है। और वैसे हम अपने चैनल पे काफी टीडब्ल्यूएस वगैरह neckband वगैरह review करते रहते हैं, आप सारे रिव्यूज देख सकते हो और अपनी बाइंग चॉइस बना सकते हो। और इसका लिंक तो मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में। बाकी पसंद आई हो वीडियो तो लाइक मार देना, पहली बार आया तो सब्सक्राइब और बेल आइकन पर ऑल बहुत जरूरी है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बाय।